जय हिंद दोस्तों, Nitish Allrounder के चैनल पे आप सभी लोगों का फिर से स्वागत है। इस लेक्चर में हम प्रकाश के परावर्तन के प्रकार के बारे में चर्चा करेंगे, जो कि हमने पिछले लेक्चर में विसरित परावर्तन और नियमित परावर्तन के बारे में हेडिंग को पढ़ा हुआ था। ठीक है, अब इसके अंतर्गत जानेंगे कि विसरित परावर्तन क्या होता है और नियमित परावर्तन क्या होता है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। ये देखिए दोस्तों, विसरित परावर्तन का मतलब मैं पहले आप लोगों को समझा देता हूं। पहला हेडिंग है आपका विसरित परावर्तन। विसरित परावर्तन, देखिए विसरित परावर्तन का मतलब क्या होता है, इसको आप इरेगुलर सरफेस कहते हैं इंग्लिश में, या तो इसको आप कहते हैं अनियमित परावर्तन। ठीक है, जब दोस्तों प्रकाश की किरण किसी खुरदुरे पृष्ठ से टकराती है तो वहां पे विसरित परावर्तन कहलाता है। मैं आप लोगों को समझाता हूं। देखिए, जैसे मान लीजिए कोई ऐसा दीवार है जो कि ऐसे है कुछ, ठीक है, जो कि टेढ़ा मेढ़ा है, ठीक है, तो यदि इस पे यदि प्रकाश किरण आपतित होगी तो इस प्रकाश किरण की एक निश्चित दिशा नहीं होगी टकरा के वापस जाने की। ठीक है, इस प्रकाश किरण की टकरा के वापस जाने की एक निश्चित दिशा नहीं होगी, तो आप इसे कहेंगे विसरित परावर्तन या अनियमित परावर्तन। इसका मतलब यह हुआ कि परावर्तन होने का कोई नियम ही नहीं है, जिधर से मन तिधर से टकरा के वापस हो जाएगा। मान लीजिए कुछ प्रकाश इधर चली गई, ठीक है, कुछ प्रकाश इधर, कुछ प्रकाश इधर, ठीक है, यानी देखिए यहाँ पे इस, इस प्रकाश के टकरा के वापस जाने का कोई निश्चित मार्ग नहीं है, तो इसे आप कहेंगे अनियमित परावर्तन या विसरित परावर्तन। ठीक है, तो चलिए इसमें हम लिख लेते हैं, जब प्रकाश, जब प्रकाश किसी खुरदुरे पृष्ठ पर, जब प्रकाश खुरदुरे पृष्ठ पर आपतित होता है, आपतित होता है, आपतित होता है तो उसी माध्यम में, तो उसी माध्यम में सभी दिशाओं में, सभी दिशाओं में, सभी दिशाओं में परावर्तित होता है, परावर्तित होता है, परावर्तित होता है। इसे विसरित परावर्तन कहते हैं, इसे विसरित परावर्तन कहते हैं।
ठीक है, इसे विसरित परावर्तन कहते हैं। ठीक है, तो ये आपका हो गया विसरित परावर्तन का डेफिनेशन। ठीक है, उम्मीद करता हूं कि ये भी आप बात आप लोग को समझ में आया होगा। तो चलिए अब हम देखते हैं नियमित परावर्तन। ठीक है, देखिए ये पे ये आपका बना है वर्टिकल डायग्राम है। ठीक है, आप इसको हॉरिजॉन्टल हॉरिजॉन्टल भी बना सकते हैं। क्षैतिज, ये लीजिए ऐसे हो गया खुरदुरा, और यहाँ पे एक प्रकाश किरण आपतित होती है। ठीक है, तो ये प्रकाश किरण मान लीजिए कुछ ऐसे निकल गई, कुछ ऐसे निकल गई, कुछ ऐसे, कुछ ऐसे। ठीक है, तो ये हो, आपका हो गया विसरित परावर्तन। चलिए अब आगे देखते हैं नियमित परावर्तन को। हमारा अगला हेडिंग रहेगा नियमित परावर्तन। नियमित परावर्तन, देखिए यहां पे जो परावर्तन होगा वो किसी समतल प्लेन पर होगा। ठीक है, समतल पर यदि परावर्तन होगा तो उसे आप कहेंगे नियमित परावर्तन। तो चलिए इसमें लिख लेते हैं, जब प्रकाश जब प्रकाश चिकने समतल पृष्ठ पर, चिकने समतल पृष्ठ पर आपतित होता है, आपतित होता है तो उसी माध्यम में, तो उसी माध्यम में विशिष्ट दिशा में या विशेष दिशा में, विशेष दिशा में परावर्तित होता है, परावर्तित होता है। इसे नियमित परावर्तन कहते हैं। इसे नियमित परावर्तन कहते हैं। ठीक है, इसे नियमित परावर्तन कहते हैं। चलिए इसका डायग्राम बना लेते हैं। ये लीजिए, ये मान लीजिए कोई आपका, सॉरी गलती हो गया, ये आपका तो हो गया आपका क्या, अनियमित परावर्तन के लिए हो गया ये खुरदुरा वाला। ऐसे आपको प्लेन बनाना है, ये हो गया प्लेन। ठीक है, प्लेन पे अगर कोई प्रकाश किरण अगर ऐसे आके टकराती है तो ये प्रकाश किरण एक निश्चित दिशा में जाएगी। ठीक है, निश्चित दिशा में। अब देखिए, ये, अब ये तो बात था ये आपका वर्टिकल बात था ऊर्ध्वाधर के लिए। अब ये डायग्राम क्षैतिज का देख लेते हैं। क्षैतिज का, इसको आप कोई समतल पृष्ठ कह सकते हैं, इसका नाम दे सकते हैं समतल पृष्ठ। ठीक है, ये प्रकाश किरण आई, और ये किसी निश्चित दिशा में परावर्तित हो गई, ठीक है। ये लीजिए और ले लेते हैं, ये प्रकाश आई और एक निश्चित दिशा में परावर्तित हो गई। देखिए दोस्तों, मैं आपको इसको समझने का बहुत ही सिंपल सा तरीका बताता हूं। मान लीजिए कि आप लोग किसी मैदान में आप लोग क्रिकेट खेल रहे हैं, फील्ड में क्रिकेट खेल रहे हैं, तो वहां पे अगर देखिए आपका जो फील्ड होता है वो काफ़ी प्लेन होता है, तो वहां पे अगर कोई भी अगर गेंद अगर आती है तो अब वो टिप्पा खाते हुए आती है, तो वो आपको डायरेक्शन पता चलता है ना कि वो मेरे पास ही आने वाली है। लेकिन अगर वही आप यदि आप क्रिकेट किसी खेत में खेलेंगे जहाँ पे जो है कि काफ़ी खुरदुरा ज़मीन है वहाँ पे, तो दोस्तों यदि यदि कोई चौका मारता है तो देखिए उस कभी-कभी गेंद के सामने हम खड़े होते हैं और ऐसा लगता है जैसे गेंद मेरे पास आएगी, लेकिन खुरदुरा सतह होने के कारण वह गेंद उस ज़मीन से टकरा के किसी और दिशा में भाग जाती है और हम देखते का देखते रह जाते हैं, ठीक है। तो ये आप समझ सकते हैं नियमित परावर्तन और अनियमित परावर्तन। अनियमित परावर्तन का मतलब ये हुआ खुरदुरे पृष्ठ पे जो है कि प्रकाश किरण टकराएगी तो जो है कि विशेष दिशा में परावर्तित नहीं होगी, उसका दिशा कोई निश्चित नहीं होगा, वो हर दिशाओं में परावर्तित होगी। लेकिन नियमित परावर्तन में आपका वो जो पृष्ठ है वो समतल होगा और किसी विशेष दिशा में प्रकाश का परावर्तन होगा, ठीक है। तो ये आप समझ चुके हैं। चलिए आगे हेडिंग देखते हैं। आगे हम हेडिंग पढ़ लेते हैं प्रकाश परावर्तन के नियम, बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। प्रकाश परावर्तन के नियम। अगला हेडिंग है प्रकाश परावर्तन के नियम। तो देखिए सबसे पहले मैं आपको समझाता हूं, ये देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपके एग्जाम में आने के चांसेस रहते हैं ऐसे ऐसे क्वेश्चन का। चलिए हम दोस्तों पहले कोई एक सतह ले लेते हैं और इसका नाम रख देते हैं एल एम, ठीक है। ये कोई सतह है और इसका हमने नाम रख दिया एल एम। अब मान लीजिए यह जो पृष्ठ है ये कैसी है, ये पृष्ठ अपारदर्शी है। अपारदर्शी कहने का सेंस ये है कि इसके आर पार देखा नहीं जा सकता, तो आर पार नहीं देखा जा सकता है तो मान लेते कि यह कोई कांच है और इसके एक तरफ क्या किया गया है, पालिश। तो ये देखिए ये जो हमने जो लाइन बनाया है ये पालिश बनाया है, ठीक है। एक तरफ क्या है, पालिश है, ये ये पालिश हो गया, ठीक है। अब दोस्तों मान लेते हैं कि इसके बीच में मान लीजिए कि ये कोई प्रकाश किरण जो है कि आपतित हुई, मैं ग्रीन से बना रहा हूं, ये कोई प्रकाश किरण मान लीजिए आपतित हुई, ठीक है, ये कोई प्रकाश किरण आपतित हुई और तब जो है कि क्या होगा, तो यहां पे प्रकाश किरण इस सतह पर जहां पर प्रकाश किरण गिरी है तो वहीं पे एक लंबवत लाइन खींचेंगे, किससे, पृष्ठ के लंबवत। ये जो एल एम पृष्ठ है, एल और एम, इस पृष्ठ के लंबवत वहीं पे क्या खींचेंगे, एक लाइन खींचेंगे। ये लीजिए, यहीं पे एक आपको लाइन खींचना है लंबवत, बिल्कुल। ये लीजिए, हमने लंबवत एक लाइन खींच दिया, ठीक है, ये हमने लाइन खींचा। अब देखिए दोस्तों, अब यह जो प्रकाश का जो परावर्तन होगा वो कैसे होगा, तो जितना ये जो ये जो ये जो लंब जो लाइन है, ये जितना एंगल बनाएगा इस वाले किरण से, ठीक है, इस वाले किरण से जितना एंगल बनाएगा, तो इस किरण का हम नाम भी रख देते हैं, इस किरण को कहा जाएगा आपतित किरण, इसको कहा जाएगा आपतित किरण, ठीक है। जो किरण सतह पर जाती है उसे कहते हैं आपतित किरण, ठीक है। जो किरण सतह पर जाती है उसे कहते हैं आपतित किरण। इस किरण का नाम रख देता हूं मैं ए, और जहां पे बिंदु यहां पे गिरी है प्रकाश, यहां पर रख देता हूं ओ, ठीक है, ए ओ। तो ये आपतित किरण का नाम हो गया ए ओ, ठीक है। और यहां पे मैं नाम रख देता हूं एन। दोस्तों आप स्वतंत्र हैं, आप कुछ भी नाम रख सकते हैं, ठीक है, मेरे मन में जो आइडिया आ रहा है मैं रख, मैं रख दे रहा हूं। तो ये, ये जो लंब जो लाइन खींचा गया है, तो इसका हम नाम रख देंगे अभिलंब, इसका नाम रख देंगे अभिलंब, ये लीजिए अभिलंब, ठीक है। और देखिए दोस्तों ये क्या है, ये अभिलंब हमेशा उस पृष्ठ से क्या होगा, लंबवत होगा। इस बात को आप बहुत अच्छे से ध्यान देंगे कि ये जो अभिलंब जो लाइन है, ये एलएम जो पृष्ठ है जिसपे प्रकाश गिरी है, ये पृष्ठ के अभिलंब जो है वो बिल्कुल लंबवत होगा। लंबवत का मतलब कि 90 डिग्री का कोण बनाएगा, ठीक है। आप देख रहे हैं 90 डिग्री कोण भी बना रहा है। तो देखिए दोस्तों, आपने आपतित किरण तो ज्ञात कर लिया कि आपतित किरण भैया ये आई, लेकिन अब बात यह फंसता है कि यह आपतित किरण आई तो ठीक है, लेकिन परावर्तित होके जाएगी कैसे, टकरा के वापस जाएगी कैसे, उसका मार्ग कहाँ होगा। तो दोस्तों इसका मार्ग निर्धारित करना बहुत ही आसान है, आपको कुछ नहीं करना है। अभिलंब के साथ आपतित किरण जितना कोण बनाती है, ये कोण, ये वाला कोण, अभिलंब के साथ आपतित किरण जितना कोण बनाती है उतना ही कोण बनाते हुए अभिलंब के साथ परावर्तित हो जाएगी, यानी लौट जाएगी, ठीक है। तो चलिए, जितना एंगल यह है उतना एंगल मान लेते हैं कि यह है, और ये किरण हमारी क्या हो गई, परावर्तित हो गई, ये लीजिए, ठीक है। जितना दोस्तों यह एंगल होगा, कोण होगा, उतना ही कोण यह भी होगा, ठीक है। तो चलिए इस कोण का मैं नाम रख देता हूं आई। मान लेते हैं कि यह कोण क्या है, आई है, और मान लेते हैं कि यह कोण क्या है भैया, आर है, ठीक है। यह कोण आई है और यह कोण आर है, ठीक है। तो दोस्तों जब मैंने आपसे कहा अभी अभी कि जितना कोण यह होगा उतना ही कोण यह होगा, तो क्या इसको हम कोण आई बराबर कोण आर नहीं कह सकते? तो जवाब होगा कि बिल्कुल कह सकते हैं, क्योंकि यह जब दोनों कोण आपस में बराबर हैं तो इसको आई कहेंगे, उसको आर कहेंगे, तो angle of I equal to angle of R, ठीक है, कोण I equal to कोण आर, ये दोनों को आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। तो जो अब किरण परावर्तित हो गई, इसका नाम रख देते हैं परावर्तित किरण, परावर्तित किरण, ठीक है, परावर्तित किरण। बस दोस्तों परावर्तन का बस यही नियम है कि आपतित किरण अभिलंब के साथ जितना कोण बनाती है उतना ही अभिलंब के साथ परावर्तित कोण, परावर्तित किरण कोण बनाते हुए निकल जाती है। ठीक है, तो यही आपका सिंपल सा परावर्तन का नियम है, आप लोग बहुत अच्छे से समझे होंगे। तो चलिए अब इस बात को लिखते हैं। यहाँ पे प्रकाश परावर्तन के नियम में चलिए अब लिखते हैं कि चित्र में, चित्र में एल एम एक परावर्तक पृष्ठ है, परावर्तक पृष्ठ है। ठीक है, अब बात करते हैं ए ओ। देखिए जो चित्र में एल एम है वो एक परावर्तक पृष्ठ है, हमने आपको साफ साफ बता दिया है, इसमें कोई रटने रटनाने वाली बात नहीं है। ठीक है, एल एम क्या है, एक परावर्तक पृष्ठ है जिससे कि प्रकाश किरण परावर्तित हो जा रही है। अब दोस्तों देखिए ओ ए ओ क्या है, ए और ओ, तो ए ओ दोस्तों आपको दिख रहा है आपतित किरण, क्या है, आपतित किरण। ये क्या है भैया, आपतित किरण, आपतित किरण। उसके बाद ओ बी क्या है, चलिए यहां पर हम नाम रख देते हैं, यहां पर हमने नाम नहीं लिखा है, यहां पे बी रख देता हूं। ठीक है, तो ये मान लेते हैं हो गया ओ बी। ओ बी क्या हो जाएगा, परावर्तित किरण। ठीक है, ओ बी क्या हो जाएगा, परावर्तित किरण। ओ बी ये क्या कहलाएगा, परावर्तित किरण, परावर्तित किरण। ठीक है, अब उसके बाद ओ क्या है, यह ओ, ओ, ओ क्या है, तो चलिए ओ के बारे में लिखते हैं कि जो बिंदु ओ है वो क्या है भैया। देखिए जहां पर आपतित किरण, देखिए ये ओ क्या है, तो ओ जो है आपका, देखिए इसको हम कहते हैं आपतन बिंदु। इस ओ को क्या कहते हैं, आपतन बिंदु, आपतन बिंदु। आपतन बिंदु कैसे कहेंगे, जिस बिंदु पर आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा अभिलंब तीनों होते हैं, ठीक है, उस बिंदु को कहते हैं आपतन बिंदु। फिर से सुनिए, जिस बिंदु पर आपतित किरण, परावर्तित किरण, अभिलंब तीनों जिस बिंदु पर होंगे उसी बिंदु को कहते हैं आपतन बिंदु। आप देख सकते हैं कि आपतित किरण भी यहीं पे है, अभिलंब भी यहीं पे और परावर्तित किरण भी यहीं पे। तो ये दोस्तों यह बिंदु कहलाएगा आपतन बिंदु। चलिए लिख लेते हैं, ओ को कहेंगे आपतन बिंदु, आपतन बिंदु। ठीक है, अब उसके बाद बारी आता है ओ एन की। ओ एन क्या है, तुरंत आप लोग बता दीजिए कि ओ एन क्या है, अभिलंब है, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। आप लिख दीजिए यहां पे आपतन बिंदु पर अभिलंब है, आपतन बिंदु पर अभिलंब, ठीक है। आपतन बिंदु पर क्या है? अभिलंब। देखिए ये दोस्तों, ये जो अभिलंब है वो कहां पे है? आपतन बिंदु पर ही तो है, तो आप कहेंगे आपतन बिंदु पर अभिलंब, ठीक है। अब इसके बाद आपसे पूछा जा रहा है कोण आई, ये लीजिए कोण आई, इसका मतलब आप कोण आई को ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो कोण आई यहां पे क्या है? तो कोण आई जो है वो कहलाता है यहां पे आपतन कोण, इस वाले कोण को कहते हैं आपतन कोण, ठीक है। इस वाले कोण को कहते हैं आपतन कोण। कैसे दोस्तों? जब अभिलंब के साथ आपतित किरण कोण बनाएगी तो आप इसे कहेंगे आपतन कोण, ठीक है। जब अभिलंब के साथ आपतित किरण कोण बनाएगी तो आप उसे कहेंगे आपतन कोण, और जब अभिलंब के साथ परावर्तित किरण कोण बनाएगी तो आप इसे कहेंगे परावर्तन कोण, परावर्तन कोण, ठीक है। तो चलिए फटाफट से लिख लेते हैं कि जो कोण आई है वो क्या है भैया? वो है आपतन कोण, आपतन कोण, ठीक है। अब लिख लेते हैं कि कोण आर क्या है। जो कोण आर है वह है परावर्तन कोण, परावर्तन कोण, ठीक है। ये जो कोण आर है, ठीक है, ये कोण आर क्या है? परावर्तन कोण है, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, आपको परावर्तन के नियम में इतना चीजें जानना है। बात समझ आया आप लोग को? तो चलिए इस बात को मैं आपको एक बार फिर से तुरंत रिवीजन कर दे रहा हूं, फिर से समझिए ध्यान से। सबसे पहले हमने एल एम एक पृष्ठ खींचा, ठीक है। क्या है वो? अपारदर्शी पृष्ठ है, सतह है, जिस पर एक ए ओ एक किरण आपतित हुई, ठीक है। तो जहां पे किरण आपतित हुई है सतह पर, वहीं पर हमने एक अभिलंब खींचा। वो अभिलंब कैसे खींचा जाएगा? सतह के बिल्कुल लंबवत होना चाहिए, ठीक है। अभिलंब खींचा तो जितना अभिलंब के साथ आपतित किरण कोण बनाती है उतना ही अभिलंब के साथ परावर्तित किरण भी कोण बनाएगी, तो उतना ही हम कोण नाप के खींच के एक परावर्तित किरण को ड्रा कर लिए, ठीक है। अब उसके बाद दोस्तों फिर हमने आपसे कहा कि सबका नामकरण कर देते हैं, तो यह हो गया एल एम एक सतह हो गया, और उसके बाद ओ है आपतन बिंदु है। कैसे आपतन बिंदु है? जब आपतित किरण, अभिलंब, परावर्तित किरण तीनों एक बिंदु पर होंगे तो उसे कहेंगे आपतन बिंदु। और उसके बाद दोस्तों ए ओ को कहा गया आपतित किरण, ओ बी को कहा गया परावर्तित किरण, और एन ओ को कहा गया अभिलंब, और उसके बाद आई को कहा गया आपतन कोण, आर को कहा गया परावर्तन कोण, ठीक है। तो दोस्तों यही हमने इतना चीज लिखा। अगर आपके एग्जाम में पूछा जाएगा परा, प्रकाश के परावर्तन के नियम बताइए, तो आपको यह डायग्राम बनाना है और आपको इनके बारे में नामकरण करके बस जस्ट ही आपने क्या क्या किसको क्या क्या माना है आपको यहाँ पे लिख देना है, ठीक है। तो मैं उम्मीद, उम्मीद करता हूं कि आप लोग इस बात को समझ गए होंगे। तो चलिए आगे चलते हैं। अब दोस्तों आपसे पूछा जाएगा कि प्रकाश परावर्तन के कितने नियम हैं, ठीक है। प्रकाश परावर्तन के नियम, चलिए आगे देखते हैं। प्रकाश परावर्तन के नियम।
हेडिंग है प्रकाश परावर्तन के नियम, प्रकाश परावर्तन के नियम। ठीक, तो दोस्तों देखिए प्रकाश परावर्तन के निम्नलिखित दो नियम हैं। प्रकाश के परावर्तन के, प्रकाश के परावर्तन के निम्नलिखित, निम्नलिखित दो नियम हैं, दो नियम हैं। ठीक है, पहला क्या है, पहला नियम क्या है भाई? पहला नियम है आपतन कोण तथा परावर्तन कोण, आपतन कोण तथा परावर्तन कोण बराबर होते हैं। आपतन कोण तथा परावर्तन कोण बराबर होते हैं। इसके कहने का मतलब यह है कि कोण I is equal to कोण आर। ठीक है, यह बात इसके कहने का मतलब कि आपतन कोण और परावर्तन कोण आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो आपने इस डायग्राम में देखा भी था, ये लीजिए हम मैं फिर से यहाँ पर रख दे रहा हूं। आपने इस डायग्राम में देखा भी है कि कोण आई बराबर कोण आर, देखिए ये दोनों आपस में क्या है, बराबर हैं। आपतन कोण परावर्तन कोण दोनों के क्या है, बराबर है। तो यहाँ पे यही परावर्तन का पहला नियम हो जाता है कि आपतन कोण तथा परावर्तन कोण आपस में क्या होंगे, बराबर होंगे। चलिए नियम नंबर दो देखते हैं कि दूसरा का नियम भैया क्या है परावर्तन का, इसको भी समझ लेते हैं। तो देखिए दूसरा का नियम है कि आपतित, आपतित किरण, आपतित किरण परावर्तित किरण, परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदु, तथा आपतन बिंदु पर अभिलंब, तथा आपतन बिंदु पर अभिलंब ए तीनों, तीनों एक ही तल पर होते हैं, तीनों एक ही तल पर होते हैं। ठीक है, तीनों एक ही तल पर होते हैं। समझ आया दोस्तों आपको? आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर अभिलंब तीनों एक ही तल पर होते हैं। इस बात को हम फिर से समझते हैं। देखिए इस डायग्राम के थ्रू यहां पे देखिए, यहां पर देखिए आपतित किरण परावर्तित किरण और आपतन बिंदु, आपतन बिंदु ये दोस्तों, ये आपतन बिंदु पर जो अभिलंब खींचा गया है, ये अभिलंब, अभिलंब ये देखिए तीनों एक ही तल में है कि नहीं है? तो जवाब है बिल्कुल है भाई। आपतित किरण, परावर्तित किरण, आपतन बिंदु पर जो अभिलंब है वो तीनों एक ही तल पे हैं, अर्थात एक ही बिंदु पे हैं। दोस्तों एक बात मैं आपको यहीं पे क्लियर कर देना चाहता हूं कि मान लीजिए कि यह एलएम कोई जो है कि सतह है, ठीक है, अगर यहां पर अगर दोस्तों आपतित किरण अगर आई है इस बिंदु पर तो अभिलंब यहां पे खींचा जाएगा, ठीक है, और अगर आपतित किरण अगर यहां पे आई होती इस बिंदु पर तो अभिलंब यहां खींचेंगे। मतलब कि जहां पर आपतित होगा आपको वहीं पर अभिलंब खींचना है, सतह से 90 अंश का कोण बनाते हुए, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं। ये बात आप प्रकाश परावर्तन के दूसरे का नियम को भी समझ गए कि आपतित किरण, परावर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर जो अभिलंब है वो तीनों कहाँ है भैया, एक ही तल पर हैं। यह प्रकाश परावर्तन का दूसरा नियम है, ठीक है। तो ये दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में ये भी आता है। प्रकाश परावर्तन के नियम, ये आपके दो नियम है, बहुत इंपॉर्टेंट हैं। चलिए आगे, आगे आपका अगला हेडिंग होगा समतल दर्पण। देखिए दोस्तों अब तक हम लोगों ने क्या पढ़ा, प्रकाश के बारे में जाना, और प्रकाश के बारे में जानते हुए आपने जाना कि प्रकाश का परावर्तन कैसे होता है, ठीक है। अब हम धीरे-धीरे आगे बढ़ेंगे, अब हम चर्चा करते हैं समतल दर्पण के बारे में, ठीक है। चलिए हमारा अगला हेडिंग होगा समतल दर्पण। अगला हेडिंग होगा समतल दर्पण। दोस्तों समतल दर्पण से मैं बता दूं कि बहुविकल्पी क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम में, जो एक एक नंबर वाले जो बहुविकल्पी क्वेश्चन आते हैं वो समतल दर्पण से ही ज्यादातर आते हैं, और बहुत दोस्तों आसान है, बहुत आसान, इससे आसान तो कुछ है ही नहीं है। चलिए शुरू करते हैं। देखिए समतल दर्पण में सबसे पहले आप लिख लीजिए कि वे दर्पण, वे दर्पण जिनका परावर्तक पृष्ठ, जिनका परावर्तक पृष्ठ, परावर्तक पृष्ठ समतल हो, समतल हो, समतल हो, समतल दर्पण कहलाता है, समतल दर्पण कहलाता है, ठीक है। देखिए वे दर्पण जिनका परावर्तक पृष्ठ समतल हो, समतल दर्पण कहलाता है। दोस्तों आप जो, जो आप कंघी करने के लिए जो आप शीशा देखते हैं, मिरर, वो क्या है, समतल दर्पण ही है। देखिए बिल्कुल प्लेन होता है, ठीक है, तो वो क्या है, समतल दर्पण ही है। आप अपने घर में हमेशा यूज करते हैं, वही है समतल दर्पण। अब दोस्तों आपका अगला हेडिंग है कि समतल दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब की विशेषताएं क्या-क्या होती हैं। तो चलिए मैं अगला हेडिंग डाल लेता हूं, समतल दर्पण द्वारा, समतल दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब की विशेषताएं, बने प्रतिबिंब की विशेषताएं, समतल दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब की विशेषताएं। तो चलिए विशेषताएं हम जानते हैं फटाफट। देखिए दोस्तों, सब पहला आपका विशेषता आता है कि समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब, समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब, बना प्रतिबिंब सदैव सदैव सीधा तथा आभासी होता है। देखिए आप लोग को सदैव सीधा तो समझ में आ रहा होगा, परंतु आप लोग को आभासी समझने में थोड़ा सा समस्या उत्पन्न हो रहा होगा कि ये आपने सीधा बोला ठीक है कि प्रतिबिंब हमारा सीधा बन जाएगा समतल दर्पण में, लेकिन अभी आपने जो आभासी बताया ये भाई कुछ पल्ले नहीं पड़ा। तो आप लोग धैर्य रखिए, ये आभासी बहुत अच्छे से मैं समझाऊंगा, लेकिन अभी बस आप जानते चलिए कि प्रतिबिंब सदैव सीधा बनेगा समतल दर्पण में और आभासी बनेगा। ठीक है, चलिए दूसरा देखते हैं, प्रतिबिंब का साइज, प्रतिबिंब का साइज, प्रतिबिंब का साइज वस्तु के साइज के बराबर होता है, वस्तु के साइज के बराबर होता है। ठीक है, वस्तु के साइज के बराबर होता है। नंबर तीन देखिए, अभी मैं आपको समझाता हूं दोस्तों कि ये सब क्या मैं लिख रहा हूं। प्रतिबिंब दर्पण के पीछे, प्रतिबिंब, प्रतिबिंब दर्पण के पीछे, दर्पण के पीछे उतनी ही दूरी पर बनती है, उतनी ही दूरी पर बनती है जितनी दूरी पर, जितनी दूरी पर दर्पण के सामने, दर्पण के सामने बिंब, दोस्तों देखिए बिंब को ही वस्तु कहते हैं, बिंब या वस्तु रखी होती है, रखी होती है, ठीक है। ये आपका नंबर तीन हो गया। आगे आपको बताता हूं नंबर चार, अगला विशेषता क्या है, प्रतिबिंब पार्श्व परावर्तित होता है। प्रतिबिंब, प्रतिबिंब पार्श्व, पार्श्व परावर्तित होता है, पार्श्व परावर्तित होता है, अर्थात, अर्थात दायां भाग बायां, अर्थात दायां भाग बायां तथा बायां भाग तथा बायां भाग दायां दिखाई देता है, दिखाई देता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका समतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब का जो विशेषताएं हैं वो आपका इतने हैं, ठीक है। अब समझते हैं इस बात को कि ये कहने का मतलब क्या है, ठीक है दोस्तों, चलिए समझते हैं। देखिए, मैंने आपको पहले बताया कि समतल दर्पण द्वारा बना प्रतिबिंब सदैव सीधा तथा आभासी होता है, ठीक है। इस बात को चलिए समझते हैं। इसको मैं यहां पे रख रहा हूं और मैं आपको समझा रहा हूं। देखिए, समतल दर्पण द्वारा जो बना प्रतिबिंब है वो सदैव आपका क्या होगा, सीधा होगा। देखिए दोस्तों, यदि आपके घर में जो सिंगरदान होता है जिसमें आप लोग अपना फेस देखते हैं या कोई शीशा है, तो यदि आप शीशे के सामने यदि आप खड़े हो जाइए, ठीक है, शीशे के सामने यदि आप खड़े हो जाइए तो उस शीशे में आपका प्रतिबिंब बिल्कुल सीधा बनता है। यदि आपका पैर नीचे है तो शीशे में भी पैर नीचे होगा, और यदि सिर ऊपर है तो सिर भी क्या होगा, इसमें ऊपर होगा, ठीक है। तो प्रतिबिंब बिल्कुल क्या बनेगा, सीधा बनेगा। और दोस्तों क्या बनता है, आभासी बनता है। आभासी का मतलब ये हुआ कि जब प्रतिबिंब बनने के लिए जब किरणें चलती हैं तो वो किरणें वास्तव में नहीं मिलती हैं, मिलती हुई प्रतीत होती हैं। इस बात को भी आगे जो है कि जब प्रतिबिंब बनाएंगे तो आपको समझा देंगे, ठीक है। अब दूसरा नंबर दोस्तों है कि प्रतिबिंब का साइज वस्तु के साइज के बराबर होता है। अगर जो आदमी सामने खड़ा है इसको मान लीजिए कि यह वस्तु है, ठीक है, और शीशे में जो बन रहा है उसको मान लीजिए कि यह प्रतिबिंब है, ठीक है भाई। शीशे में जो बना वो क्या है, प्रतिबिंब है। तो हमने कहा कि जो वस्तु का साइज होगा वह प्रतिबिंब के साइज के क्या होगा, बराबर होगा। यानी यदि इस मिरर के सामने कोई पांच फीट का लड़का अगर खड़ा होता है तो उसका जो प्रतिबिंब शीशे में बनेगा वह भी पांच फीट के बराबर ही होगा। ऐसा नहीं है कि वो उसमें आपको जो है कि बौना दिखेगा या फिर बहुत लंबा दिखेगा अमिताभ बच्चन की तरह, ठीक है। तो ऐसा कुछ नहीं है। आपके सामने जितना आप शीशे के सामने जिस भी आकार का वस्तु रखेंगे ठीक वैसा ही आकार उस शीशे में आपको दिखाई देगा, ठीक है। तो ये बात दूसरा पॉइंट क्लियर हो गया।
तीसरा पॉइंट देखते हैं, प्रतिबिंब दर्पण के पीछे उतनी ही दूरी पर बनती है जितनी दूरी पर दर्पण के सामने कोई वस्तु रखी होती है। देखिए इस दर्पण के सामने जितने दूरी पर आप खड़े रहेंगे आपका प्रतिबिंब भी दर्पण से उतने ही दूरी पर पीछे बनेगी, ठीक है। अब ऐसा नहीं कि शीशा के पीछे बनेगा, आप शीशे के पीछे लगे देखने अपना प्रतिबिंब, ऐसा नहीं है। आपको आभास होगा कि आपने जो है कि इस शीशा से जितना दूरी पर आप आगे खड़े हैं, इस शीशे में भी आपका प्रतिबिंब उतनी ही दूरी पर पीछे बना हुआ है, आपको ऐसा प्रतीत होगा, ठीक है। तो ये आपका तीसरा पॉइंट भी क्लियर हो गया। चौथा पॉइंट देखते हैं, प्रतिबिंब पार्श्व परावर्तित होता है, अर्थात दायां भाग बायां तथा बायां भाग दायां दिखाई देता है। यदि आप देखिए, समझिए, यदि आप शीशे के सामने खड़े होते हैं तो आपका जो दाहिना हाथ होगा वह शीशे में आपका बायां हाथ लगेगा, ठीक है। आप प्रैक्टिस करके भी देख लीजिएगा, प्रैक्टिस क्या, आप सामने खड़े होकर देख लीजिएगा, इस, इस आपका जो दाहिना हाथ होगा वो शीशे में आपको बायां प्रतीत होगा और आपका जो बायां हाथ होगा वह आपको दायां प्रतीत होगा। दोस्तों इसका बहुत ही एक अच्छा मैं एग्जाम्पल दे सकता हूं। आप एक शीशा लीजिए, ठीक है, और शीशा के सामने आप किसी पन्ने पर बी लिखकर दिखाइए। आप किसी पन्ने पे बी लिखिए और शीशे के सामने आप ऐसे दिखाइए, ठीक है। तो आपको शीशे में जो बी दिखेगा वो आपको उलट के दिखेगा ऐसे, ठीक है दोस्तों, ऐसे दिखेगा। समझ आया बात। और यदि आप शीशे के सामने अगर आप यन दिखाते हैं बना के, तो आपको शीशे में यन ऐसा दिखेगा, ठीक है। शीशे में कैसा यन दिखेगा, ऐसा यन दिखेगा। तो दोस्तों इससे साफ जाहिर होता है कि जो भी वस्तु है वो वस्तु पलट जाती है, यानी उस वस्तु का जो दायां है वह बायां हो जाता है और जो बायां है वह दायां हो जाता है, ठीक है। तो इसी को कहते हैं पार्श्व परावर्तन। अब यहीं पे मैं एक बहुत ही एक अच्छा क्वेश्चन आपको बता देता हूं कि एम्बुलेंस पर क्यों एम्बुलेंस उल्टा लिखा जाता है। देखिए एम्बुलेंस ऐसे लिखा जाता है, A M B U L A N C E, ठीक है। एम्बुलेंस ऐसा लिखा रहता है, आप कभी भी देखिएगा एम्बुलेंस गाड़ी के, के जो बोनट पे जो एम्बुलेंस लिखा रहता है वह एम्बुलेंस ऐसे लिखा होगा। क्यों लिखा जाता है? क्योंकि यदि एम्बुलेंस के आगे जो भी गाड़ियां चल रही हैं वो अपने बैक मिरर में देखेंगे कि पीछे कौन सी गाड़ी आ रही है, तो उस मिरर में यह एम्बुलेंस पास परावर्तन के कारण यह जो एम्बुलेंस लिखा गया है वह उसमें सीधा हो जाता है। क्या हो जाता है? सीधा हो जाता है, यानी उलट जाएगा। यानी ए जो लास्ट में है वो ए पहले आ जाएगा। देखिए जो दायां है वह कहां पहुंच जाएगा? बाएं पहुंच जाएगा, ठीक है। और जो लिखावट है वो भी क्या होगा? पलटेगा। तो ए यहां आ जाएगा, एम का परिवर्तन तो होगा पर वो दिखने में वैसा ही रहेगा, बी का परिवर्तन होगा और बी ऐसे हो जाएगा, यू तो वैसे ही रहेगा, परिवर्तन होगा लेकिन आपको प्रतीत नहीं होगा, ठीक है। एल जो ऐसे है वो एल ऐसे हो जाएगा, ए तो वैसे ही रहेगा, परिवर्तन होगा पर प्रतीत नहीं होगा, एन जो है वो एन ऐसे हो जाएगा, सी जो इधर का मुंह खुला है वो इधर हो जाएगा और ई जो इधर का है वह ई इधर को हो जाएगा, ठीक है। तो आपको शीशे में एम्बुलेंस दिख जाएगा उलट के सीधा।
और लोग समझ जाएंगे भैया पीछे एम्बुलेंस गाड़ी आ रही है, उसको पहले हम पास दे दें, ठीक है। इसीलिए जो है कि गाड़ी एम्बुलेंस के बोनट पर एम्बुलेंस उल्टा लिखा जाता है, क्यों? पार्श्व परिवर्तन के कारण, पार्श्व परावर्तन के कारण वह क्या हो जाएगी, सीधा हो जाएगी, ठीक है। तो ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, यहां से आपका यह भी क्लियर हो गया कि समतल दर्पण में क्या क्या होता है, यह चार पॉइंट होता है और इसको आप बहुत अच्छे से गौर करेंगे, ठीक है। दोस्तों आगे मैं हेडिंग लगाता हूं गोलीय दर्पण। अगला हेडिंग आपको पढ़ना होगा गोलीय दर्पण, गोलीय दर्पण, ठीक है। अगला हेडिंग होगा गोलीय दर्पण। तो चलिए दोस्तों इस गोलीय दर्पण को हम जो है कि अगले वीडियो में पढ़ेंगे, ठीक है। आप इतना रिवाइज करिएगा और मैं जितना आपको लिखाता चल रहा हूं प्लीज प्लीज आप उसको नोट करते चलें और इसको रिवाइज भी करते रहें एक बार, ठीक है। बाकी मैं जैसे ही ये कुछ टॉपिक कंप्लीट होगा मैं एक बार फिर से रिवीजन कराऊंगा, क्विक रिवीजन, ठीक है, जिससे आपको एकदम एकदम आपके खून खून में आपको जो है कि ये जो Physics है टेंथ का वो एकदम बैठ जाएगा ब्लड ब्लड में, ठीक है। W B C R B C की जगह ये ले लेगा। चलिए दोस्तों तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, ख्याल रखिए अपना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।